Hello everyone, welcome to Knowledge Mall. और आज की वीडियो में है 50 क्वेश्चंस का सेट बिहार दरोगा एसआई पीटी के लिए। साथ ही जो 67 बीपीएससी और सीडीपीओ की तैयारी कर रहे हैं वो भी इस सेट को लगा सकते हैं, उनके लिए भी ये सेट काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए लगाते हैं आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन है पहला कि बहिर्मंडल में गैसों का संयोजन क्या है? आंसर है इसका ऑप्शन ए, हीलियम और हाइड्रोजन। आयन मंडल से ऊपर के भाग को बाह्य मंडल या फिर बहिर्मंडल कहा जाता है। इस मंडल में हाइड्रोजन एवं हीलियम गैस की प्रधानता होती है। भारतीय वित्त आयोग का प्रमुख कार्य है। आंसर है इसका ऑप्शन बी, केंद्र और राज्य के बीच राजस्व का वितरण करना। नेपाल ने किस देश के साथ जुलाई 2021 में छह सौ उनासी मेगावाट लोअर अरुण जल विद्युत परियोजना विकसित करने हेतु एक समझौता किया है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, भारत के साथ। किस अधिनियम के तहत मुस्लिमों के लिए अलग चुनाव पर, अ, मंडल की प्रणाली का आरंभ किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन बी, 1909 के मार्ले मिंटो सुधार द्वारा। भारत परिषद अधिनियम 1909, जिसे कि मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहा जाता है, इसके तहत पहली बार केंद्रीय विधान परिषद हेतु मुस्लिम वर्ग के लिए भी निर्वाचन की व्यवस्था की गई थी। निम्न में से कौन सा भौगोलिक रूप से ग्रेट निकोबार के सबसे निकट है? आंसर है इसका option A, Sumatra. 6 degree channel Great Nicobar को सुमात्रा से अलग करती है। भारती एयरटेल ने निम्नलिखित में से किस कंपनी के साथ भारत में 5G सेवाएं प्रदान करने के लिए साझेदारी करने की घोषणा की है? आंसर है इसका option C, Tata consultancy services के साथ। हरे और लाल रंगों को मिलाकर निम्न में से कौन सा रंग प्राप्त किया जा सकता है? आंसर है ऑप्शन बी, पीला। प्रांतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना के लिए द्वैत शासन की शुरुआत हुई। आंसर है ऑप्शन सी, 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा। निम्न में से कौन सा न्यूनतम संभाव्य तापमान है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस।
अगर आप 67th BPSC और बिहार दरोगा एसआई पीटी की तैयारी कर रहे हैं तो 67th BPSC के लिए 15 प्रैक्टिस सेट दिए जा रहे हैं 150 क्वेश्चंस के साथ, जिसके पीडीएफ का प्राइस रखा गया है मात्र 199 रुपी। और बिहार दरोगा एसआई पीटी के लिए 100 क्वेश्चंस का एमसीक्यू टेस्ट 36 प्रैक्टिस सेट आपको दिया जा रहा है 250 रुपी में। आपको पेमेंट के लिए दिए गए क्यूआर कोड का इस्तेमाल करना है या फिर दिए गए अकाउंट नंबर का, और उसका स्क्रीनशॉट आप दिए गए WhatsApp नंबर पर सेंड करें। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग कब और कहां रखी? आंसर है इसका ऑप्शन बी, लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस सौ उनतीस का लाहौर अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता की जवाहरलाल नेहरू ने की थी, इसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था। 5 जून 2021 को विश्व पर्यावरण दिवस निम्न में से किस थीम के साथ मनाया गया? आंसर है ऑप्शन सी, पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली। कोशिका द्रव्य और केंद्रक के विभिन्न भागों में पदार्थों का संचलन सामान्यतः किसके द्वारा किया जाता है? आंसर है ऑप्शन बी, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा। मंगोल आक्रमणकारी तैमूर ने किस सुल्तान के कार्यकाल में दिल्ली पर आक्रमण किया? आंसर है इसका ऑप्शन ए, नसरुद्दीन महमूद के शासनकाल में। माइटोकॉन्ड्रिया के किस भाग में एटीपी संश्लेषणकारी रासायनिक अभिक्रिया होती है? आंसर है ऑप्शन सी, आंतरिक झिल्ली में। किसके कार्यकाल में अंग्रेजी भारतीय प्रशासन की सहकारी भाषा बनी? आंसर है इसका option C, Lord William Bentinck के शासनकाल में। लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय मैकाले की अनुशंसा पर अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया। सल्की उपकला कोशिकाएं किसके आंतरिक अस्तर में पाई जाती है? आंसर है इसका ऑप्शन बी, क्षुद्रांत्र में। वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक किसे माना जाता है? आंसर है ऑप्शन सी, कार्ल मार्क्स को। Tokyo Olympic sorry Tokyo Paralympic 2020 में भारत को पहला पदक किस महिला खिलाड़ी ने दिलाई?
आंसर है ऑप्शन ए, भावना पटेल ने। टेबल टेनिस खिलाड़ी भावना पटेल टोक्यो पैरालंपिक 2020 में भारत को पहला पदक दिलाया, इसे रजत पदक प्राप्त हुआ। इथेनॉल संवर्धन नीति लागू करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? आंसर है option B, Bihar. Bihar ethanol संवर्धन नीति लागू करने वाला पहला राज्य है जिससे निवेशक आ, मतलब कि मक्का, गुड़, टूटे चावल और सड़े अनाज से सीधे इथेनॉल तैयार करेंगे। नवंबर 1913 में अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में किसने गदर पार्टी की स्थापना की थी? आंसर है ऑप्शन डी, लाला हरदयाल ने। हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी। आंसर है ऑप्शन बी, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। 13 अप्रैल 1919 की जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए ब्रिटिश सरकार ने हंटर आयोग गठित किया था। कालाहारी मरुस्थल का अधिकांश विस्तार किस क्षेत्र में है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, बोत्सवाना में। कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना, नामीबिया और दक्षिण अफ्रीका के क्षेत्रों में विस्तृत है, लेकिन इसका अधिकांश विस्तार जो है वो बोत्सवाना में है। बीते वर्ष 2020-21 में किस देश से भारत में एफडीआई का अंतर्प्रवाह सर्वोच्च रहा? आंसर है इसका ऑप्शन बी, सिंगापुर से। निम्न में से किसे दोबारा संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव बनाया गया है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, एंटोनियो गुटेरस को। एंटोनियो गुटेरस पुर्तगाल के पूर्व प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं, जिन्हें दोबारा संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव बनाया गया है। भारत का कौन सा राज्य 2020-21 के दौरान विदेशी प्रत्यक्ष निवेश का सर्वाधिक प्राप्त करता रहा है? आंसर है ऑप्शन ए, गुजरात। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों की मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा से संबंधित रखता है? आंसर है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 21 का अ ए। अनुच्छेद 21 का ए शिक्षा के अधिकार से संबंधित है, जिसमें कि राज्य 6 से 14 वर्ष के बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा उस प्रक्रिया से देगा जो वह उचित समझे। अफगानिस्तान सार्क में किस वर्ष शामिल हुआ था?
आंसर है ऑप्शन बी 2007 में। अफगानिस्तान 2007 में सार्क के चौदहवें शिखर सम्मेलन में आठवां सदस्य बना था। निम्न कथनों पर विचार कीजिए और बताएं कि उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है। आंसर है इसका ऑप्शन बी केवल तीन सही है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने तृतीय गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था, यह सही है। 17 नवंबर 1932 को तृतीय गोलमेज सम्मेलन लंदन में आयोजित किया गया था, जिसमें कि कांग्रेस ने हिस्सा नहीं लिया था। बाकी के दोनों ऑप्शन गलत है। देखते हैं क्या है कि डॉक्टर अंबेडकर ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन में दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग रखी, तो गलत है यहाँ पे, क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर ने प्रथम नहीं बल्कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में दलित वर्ग के लिए अलग निर्वाचन मंडल की मांग रखी थी, जिसे कि गांधी जी ने अस्वीकार कर दिया था। दूसरा ऑप्शन है कि भारत की ओर से महात्मा गांधी ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, ये गलत है क्योंकि इसमें महात्मा गांधी जी ने सिर्फ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। अष्टदिग्गज के रूप में प्रख्यात आठ महान साहित्यकार निम्न में से किस भाषा से संबंधित है? आंसर है इसका ऑप्शन बी तेलुगु भाषा से। अष्टदिग्गज के रूप में प्रख्यात आठ महान साहित्यकार तेलुगु भाषा से संबंधित थे। किसने भारत में पहली बार व्यय कर लगाने का सुझाव दिया था? आंसर है ऑप्शन ए कॉल्डर ने। देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य या फिर संघ क्षेत्र में स्थित है? आंसर है इसका ऑप्शन बी असम में। निम्न में से कौन नाफ्टा में शामिल नहीं है? आंसर है ऑप्शन सी ब्रिटेन। उत्तरी अमेरिका मुक्त व्यापार समझौता एक व्यापार व्यापक व्यापार समझौता है जो कि अमेरिका, कनाडा तथा मैक्सिको के बीच व्यापार तथा निवेश के लिए निर्धारित करता है। वर्ष 2020 में विश्व खाद्य कार्यक्रम को किस क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन बी शांति का। निम्नलिखित संविधान संशोधन अधिनियमों में से किस एक में यह प्रावधान है कि केंद्र और राज्य में मंत्रिपरिषद का आकार क्रमशः लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या एवं उस राज्य के विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या के 15% से अधिक नहीं होगी? आंसर है इसका ऑप्शन सी इक्यानवे नाइन्टी वनवा संशोधन में।
सीएए का पूर्ण रूप है। आंसर है इसका option B, citizenship amendment act. भारतीय पैरालंपिक समिति का अध्यक्ष निम्न में से कौन है? आंसर है ऑप्शन सी, दीपा मलिक। निम्न में से कौन सी विशेषता जापान के संविधान से लिया गया है? आंसर है ऑप्शन ए, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। मूल कर्तव्य ये सोवियत संघ से लिया गया है, संसदीय व्यवस्था ये ब्रिटेन से और संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक ये ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। निम्न में से किसे नागरिक अधिकारों का रक्षक माना जाता है भारत के संदर्भ में? आंसर है ऑप्शन डी, सर्वोच्च न्यायालय को। निम्नलिखित में से किन निकायों द्वारा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का पालन किया जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, एक, दो, तीन और चार, यानी कि इन सभी के द्वारा राज्य की कार्यपालिका, राज्य विधायिका, संघ कार्यपालिका और जीवन बीमा निगम, इन सभी के द्वारा राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का पालन किया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता लागू करने संबंधी प्रावधान किया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद 44 में। निम्न में से कौन सा मिलान गलत है? आंसर है इसका ऑप्शन डी, ये इधर जनजाति का नाम दिया गया है और उससे संबंधित क्षेत्र। पिग्मी दिया गया है कि ये उत्तरी अमेरिका में पाई जाती है, तो गलत है क्योंकि पिग्मी जनजाति कांगो बेसिन क्षेत्र की जनजाति है। बाकी के ऑप्शन सही हैं। हॉन जनजाति चीन क्षेत्र में, यहाँ की ये यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका में और खिरगिज जो है ये किर्गिस्तान में पाई जाने वाली जनजाति है। अगस्त 2021 में किस मंत्रालय के द्वारा सुजलाम अभियान की शुरुआत की गई है? आंसर है इसका ऑप्शन सी, जल शक्ति मंत्रालय द्वारा। किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान भारत के संविधान में नवीं अनुसूची को पुनर्स्थापित किया गया था? आंसर है ऑप्शन ए, जवाहरलाल नेहरू के कार्यकाल के दौरान। प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम 1951 के द्वारा भारत के संविधान में नवीं अनुसूची को पुनर्स्थापित किया गया था। उस समय भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे। निम्न वर्गों में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग नहीं लिया?
आंसर है इसका ऑप्शन डी, केवल दो और चार, साहूकार और जमींदार ने। देश के बाहर का कोई भी पक्षी जैव विविधता के लिए खतरा हो सकता है क्योंकि वह, आंसर है ऑप्शन ए, क्योंकि वह रोगवाहक हो सकता है। पाकल दुल जलविद्युत परियोजना किस राज्य या फिर संघ क्षेत्र में स्थित है? आंसर है ऑप्शन सी, जम्मू कश्मीर में। कौन सा संयंत्र तरल पदार्थों के विशिष्ट गुरुत्व को मापता है? आंसर है ऑप्शन बी, हाइड्रोमीटर। किस समिति की सिफारिश पर बाल श्रम निषेध विनियमन अधिनियम 1986 में लागू किया गया? आंसर है इसका ऑप्शन ए, गुरुपाद स्वामी समिति। टोक्यो ओलंपिक 2020 खेलों के जिम्नास्टिक इवेंट में जज के तौर पर चुने जाने वाले प्रथम भारतीय कौन हैं? आंसर है option A, Deepak Kabra. Milk of magnesia के नाम से जाना जाता है। आंसर है इसका ऑप्शन सी, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। तो ये थे 50 क्वेश्चन का सेट। आई होप कि इसमें स्कोर काफ़ी अच्छा किया होगा आप सबों ने। आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में स्कोर लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर दें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। साथ ही मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक जरूर करें और मेरा blog channel nisha raj VLOG को भी सब्सक्राइब कर अपना प्यार और सपोर्ट जरूर दें। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम या फिर हमारे वेबसाइट पे दे दी जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।